तीतुस के नाम पॉलुस की पत्री तीतुस इशु का एक यूनानी अनुयाई था जो कई वर्षों से पॉलुस का एक भरोसेबन सहकर्मी और सहयात्री था उसने पॉलुस की पहले कई बार संकट की परिस्थितियों में सहायता की थी और इस पत्री में हम पाते हैं कि पॉलुस ने उसे क्रेते जाने की जम्मदारी सौपी थी, जो युनान देश का एक बड़ा द्वीब था, ताकि वो वहाँ जाकर ग्रह कलिसियाओं की व्यवस्था को सुधारे। अप्राचिन जगत में क्रेती की संस्कृती बदनाम थी, जोटा होने को दर्शाने वाला एक युनानी शब्द क्रेती जो था यानि क्रेते वासी होना, यहां के लोग छल कपट और लालच के लिए बदनाम थे, उस द्वीब के अधिकांश पुरुषों ने सबसे उंची बोल बंदरगाह थे और उनके द्वारा प्राचिन भूमध्य सागर के सारे नगरों को लाब मिलता था, इसलिए पालुस के दृष्टिकोंड से क्रेते कलीसियाओं की स्थापना के लिए बिलकुल सही स्थान था, हमारे पास अधिक जानकारी तो नहीं है, लेकिन किसी ना किसी ये कलीसियाँ भ्रष्ट करिती अगवों के प्रभाव में आ गई थी, उनोंने कहा कि वे मसी ही है, लेकिन वे कलीसियाओं को बिगाड रहे थे, और इसलिए पालुस ने तितुस को ये काम सौपा कि वहाँ जाकर सब बातों को सुधारें और इस पत्री में वे निर्देश पत्री की रचना एकदम सीधी और सरल है, संक्षित परिचय देने के बाद पालुस तितुस को कलीसियाँ में उसके कारियों के विशय में सपष्ट निर्देश देता है, फिर वो नए प्रकार के घराने के बारे में और उसके बाद नए प्रकार के मनुशत्व के बारे में अगवाई प्रदान करता है जिसकी रचना सू समाचार क्रेते के इन समुदायों में कर सकता था, फिर पालुस अंत के कुछ अभिवादनों के साथ पत्री को समाप्त करता है, पालुस तितुस को ये याद दिलाते होए शुरू करता है कि एक प्रेरित के रूप में उसका सं अनन्द जीवन की आशा के विशय में है, जिसका अर्थ है नहीं स्रिष्टी का वो जीवन जो इसी समय से ईशु मसी के द्वारा उपलब्ध है, और इस आशा की प्रतिग्या बहुत पहले उस परमेशर के द्वारा की गई थी, जो जूट नहीं बोलता, अब ये छोटी सी प्रारंभिक्टिपणी उस महत्वपूर्ण विशय का परिचय देती हैं, जो इस पूरी पत्री में पाया जाता है, क्रेते की कलीसिया की एक समस्या ये थी, कि उन्होंने मसीहियों के परमेश्वर ईशु के विशय में अपनी विचारों को उन यूनानी देवताओं के साथ मिला दिया था, जिनें देखते देखते वे बड़े हुए थी, विशेश रूप से जियूस, जो उनका प्रमुख देवता था, क्रेते के लोगों का दावा था के जियूस वास्तों में उनके द्वीपर पैदा हुआ था, और उन्हें जियूस के छलपूर्ण चरितर की कहान और दंद कथाओं को सुनाना पसंद था, कि कैसे वो स्त्रियों को बहकाता था, और अपना काम बनाने के लिए उनसे जूट बोलता था, और पौलुस इस बात को स्पष्ट कर देना चाहता है कि ईशु के द्वारा प्रकट परमेश्वर जियूस से बिलकुल अलग है, उसके चरित्र के मुख्यगुण विश्वास योगेता और सत्य है, इसका अर्थ है कि मसीही जीवनशैली भी सत्य के विशय में होगी, जो क्रेते के इन लोगों के लिए एक वास्तविक परिवर्तन होगा, अधा फिर पौलुस तितुस को दो काम साउपता है, वो खहता है कि पहल अधिवारिक और सामाजिक रूप से अपनी खराई, इशु के प्रति अपने पूर्ण समर्पन, सैयम और उदारता के लिए पहचाना जाए, और इन नए अगवों को इशु के सुसमाचार की शिक्षा देनी है, और जूटे अगवों का सामना करके उनका स्थान लेना है, य लिकिन गलातियों की समस्या के समान इन लोगों की भी मांग थी, कि यदि गयर यहुदी सचमुच यहुदी मसिहा के अनुयाई बनना चाहते हैं, तो उन्हें खतना कराना और तोरह के नियमों का पालन करना जरूरी है, और उस कहता है कि वे यहुदी कथा कहानियों और मनु के चरित्र के बारे में सपष्ट और इमानदारी से बताता है, उसने कहा क्रेती लोग सदा जूटे, दुष्ट, पशू और आलसी पेटू होते हैं, वे सच और जूट तथा भले और बुरे के अंतर को मिटा देते हैं, वे केवल पैंसों के कारण वहां हैं, और यद्देप के कारण, इन कलिसियाओं के कई मसीहों के परिवार और व्यक्तिगत जीवन पूरी तरह से बरवाद हो चुके थे, और पॉलुस तीन अलग-अलग बार इसके दुष्परिणाम के बारे में बताता है, इसलिए पॉलुस के संदेश की निंदा हो रही है, और उनके गैर मसीह पड़ुसियों को अब दोश लगाने का अच्छा मौका मिल गया है, और इन सब बातों के कारण हमारे उधार करता परमेश्वर के शिक्षाएं नेरस हो जाती हैं और किसी को आकरशित नहीं करती, इसलिए पॉलुस क्रेते के एक आदर्श घराने को चतरित करता है, जो ईश समय क्रेते में चलन था, इसके बजाए उन्हें विश्वास योग्य जीवन साथी को खोजना चाहिए ताकि वे एक स्थिर और मजबूत परिवार के रचना कर सके, और जवान पुरुशों को भी यही करना है, उनकी पहचान उपयोगी और मजबूत नाविरिकों के रूप म अपने स्वामियों का अनाधर करने की छोट ना समझ लें, और फिर विदरोही दासों के साथ मिल जाएं, जिसके कारण मसीही संदेश की और अधिक निंदा हो। मसीही उपदेश क्रेते के लोगों को तभी आकरशित करेगा, जब मसीही पूर्ण रूप से सारवजनिक जीवन में भाग लेंगे, और जब उनके जीवन और परिवार रूपरी तौर पर एक समान दिखाई देंगे, क्योंकि निकट से देखने पर उनके पड़ुसी जान मसीही एक अलग परमेश्वर के प्रतिस समर्पित होने के कारण अलग मूल्यों पर आधारित जीवन जीते हैं, और पौलुस इसी अंतर को संक्षेप में बड़ी सुंदरता के साथ अध्याय दो के अंत में दर्शाता है, वो कहता है कि मसीही जीवन शायरी को प्रेरित करने वाला मूल्य परमेश्वर का उदार अनुग्रह है, जो ईशु के व्यक्तित्व में प्रकट हुआ और उसके पुनरागमन पर फिर से प्रकट होगा, ये अनुग्रह तब प्रकट हुआ जब ईशु ने अपने सम्मान की चिंता ना करते हुए, अपने शत्रों के बदले एक लज्जा जनक मरत्यू सही, ताकि वो उन्हें बचा कर उनका उद्धार कर सकें, और ये वही अनुग्रह है, जो परमेश्वर के लोगों को भ्रष्ट जीवन शैली का इनकार करने की बुलाहट देता है, जो परमेश्वर के उदार प्रेम के विपरित है, फिर पाउलुस मस मसीही घराने के विशय से बाहर आकर क्रेते के समाज में नए मनुश्यों के समान मसीही जीवन जीने के दर्शन की बात करता है, सब लोगों में से मसीहीं को आदर्श नागरी को शांति प्रिय, उदार, अधिकारियों के प्रधियाकारी सबकी भलाई चाहने वाले लोगों क के रूप में पहचाना जाना चाहिए, लेकिन ये उससे बिलकुल अलग है जिस तरह से क्रेते के लोगों का पालन पूशन हुआ था, मसीहीं को संस्कृती से विपरित इस जीवन शैरी को कैसे बनाया रखना है, और पॉल उसका मानना है कि इस सामर्थ का स्रोत त्रियेक पर स्तितियों के बावजूद परमेश्वर की कृपा और प्रेम के कारण हमारा उधार हुआ है, जिससे पवित्रा आत्मा के द्वारा परमेश्वर ने लोगों को शुत किया और नया जन्म दिया और उन्हें नया बनाया, और इशु के द्वारा उसने लोगों को परमेश्वर के लोगों को उत्पन करती है पौल उसको पका विश्वास है कि ईशुकी शिक्षाओं के प्रति आत्मा से सामर्थ पाई विश्वास योग्यता पूरे क्रेते द्वीब पर और सारे संसार पर परमिश्वर के अनुग्रह की गोशना करेगी पौल उस्तितुस से ये वायदा करते हुए समाप्ध करता है कि वो उसकी स्थान पर अर्तिमास या तोखिक उसको भीजेगा और तब वो अपने आप सिमित्रों को नमस्कार कहता है और इस प्रकार ये पत्री समाप्ध हो जाती है तितुस की पत्री हमें कलिसियाओं के लिए पौल उसकी मिशनरी रणनीती दरशाती है कि वे अपने समुदायों में परिवर्तन लाने के माध्यम बन जाए ये सांस्कृतिक युद्ध छेडने के द्वारा या क्रेते जैसी जीवन शैली को अपना लेने से नहीं होगा इसके बजाए वो इन मसीहों को क्रेते की सांस्कृति में बुद्धिमानी से सहभागी होने को कहता है जो बुरा है उन्हें उसका इंकार करना है लेकिन वहाँ जो अच्छा है उसे अपनाना भी है यदि वे शांति पूर्ण रूप से रहना और स्वयम को ईशु के प्रती तथा सब की भलाई के प्रती समर्पित करना सीख लें तो पॉलुस के शब्दों में मसीही लोग अपने उधार करता परमिश्वर के उपदेश की सुन्दर्ता को दिखा पाएंगे और तितुस की पत्री इसी विशय में है